दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Police Constable की जब भी भर्ती आता है तो लाखों अभ्यर्थी इसमें फॉर्म अप्लाई करते हैं। सीट के पाँच गुना रिजल्ट दिया जाता है फिजिकल के लिए और फिजिकल पर ही मेरिट लिस्ट बनता है। अगर हम फिजिकल में बात करें तो टोटल सौ नंबर का फिजिकल होता है और ये सौ नंबर में आप देखिएगा कि पचास नंबर दौड़ में होता है, पच्चीस नंबर गोला फेंक में होता है और पच्चीस नंबर हाई जंप में होता है। RTI का जवाब दे दिया है CSBC ने। आप लोगों का काफ़ी डिमांड था कि सर जो फिजिकल में लड़के फेल हुए हैं उसका बताइए, टाइमिंग बताता है कि नहीं बताता है। तो CSBC सभी का जवाब दिया हुआ है, टाइमिंग इन, इनके द्वारा कितना लिया गया था और इससे आपका आंख भी खुलेगा, इससे आपको पता चलेगा कि कितना मतलब चार सेकेंड के लिए कैसे लोग छट जाते हैं और चार सेकेंड में क्या होता है आप आज समझ जाएंगे। ठीक, तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये RTI जो लगाया गया इसका ऑफिशियली जवाब आया है और पहली बार देखिएगा कि फिजिकल के मार्क्स भी बताया गया है CSBC द्वारा RTI में और कितना आपका सेकेंड लगा है समय, रनिंग में कितना आया है, गोला फेंक में कितना है, इसका भी जवाब देगा। तो अगर आप लोग तैयारी करते हैं तो ये आपके लिए उपयोगी होगा। सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर जो RTI लगाया गया था उसका डेट भी यहाँ दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं कि छः नौ दो हज़ार बाईस को इनके द्वारा आवेदन किया गया था, जिसका जवाब अब देखिएगा CSBC के पास ये पहुँच गया था सत्ताईस नौ दो हज़ार बाईस को। और इनके द्वारा जो सूचना मांगा गया था उसे ध्यानपूर्वक देखिएगा तभी समझ पाइएगा। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये नोटिफिकेशन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत जो भर्ती आया था चौरासी सौ पंद्रह पदों के लिए, उसमें देखिएगा कि हज़ारों की संख्या में लोग मेरिट लिस्ट से बाहर हुए थे और काफ़ी लोग चिंता भी कर रहे थे कि हमारा मेरिट लिस्ट से कैसे हम बाहर हो गए। तो मैंने आपको बताया था, हो सकता है कि जो मैं बताता हूँ वो भी सही भी हो सकता है, या जो अब मैं बताता हूँ अगर उस पर आपको बिलीव नहीं होता है तो मैं बार बार बोलता हूँ कि आप RTI से सूचना मांग सकते हैं। ठीक, ये जो अभ्यर्थी का है इनका नाम है रोशन कुमार और ये पश्चिमी चंपारण से है। इनके, इनसे कल मैंने बात भी किया, ये भी कुछ अपना अलग मूव लेने वाले थे, लेकिन मैं इनको सच्चाई जब बताया तो इनको समझ में आ गया कि क्या सच्चाई चलता है। ठीक, अब यहाँ पर देख सकते हैं कि जो इनके द्वारा मांगा कि ये नॉन जो है मतलब कि होमगार्ड कैंडिडेट है, यानी कि ये होमगार्ड के कैंडिडेट नहीं है, ये आपके जैसा ही सामान्य व्यक्ति है, इनको होमगार्ड वाला आरक्षण की सुविधा नहीं मिलता है। ये नोटिफिकेशन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार बीस के अंतर्गत इनके द्वारा जो मार्क्स मांगी गई थी कि हमारा परीक्षा में प्राप्तांक कितना है किसका, तो फिजिकल परीक्षा में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ, ये देखिए ईबीसी के कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट है और एन एन एच जी यानी कि नॉन होमगार्ड है और तथा शारीरिक दक्षता परीक्षण में आपका प्राप्तांक है बासठ। इनको कितना मिला है, बासठ, इनको बासठ मिला है, जिसमें देखिएगा दौड़ में जो मिला हुआ है ये बीस नंबर मिला हुआ है और दौड़ में जो इनको समय लगा हुआ है इसे मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, इसे ध्यानपूर्वक देखिए। देखिए यहाँ पर इनको जो मिला हुआ है मार्क्स, ये दौड़ में बीस नंबर मिला हुआ है और ये जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका जो समय लगा हुआ है ये पाँच मिनट चौवालीस सेकेंड पॉइंट छः, आपको यहाँ देख सकते हैं कि चौवालीस सेकेंड। अब यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मात्र चार सेकेंड के चलते, चार सेकेंड के चलते, यानी कि मैं जैसे चार सेकेंड में क्या हुआ कि चार डे का अंतराल मिला सकते हैं, या ऐसे एक दो, तीन, चार, चार सेकेंड आपका खत्म और इनका हाथ से जॉब निकल गया। समझ रहे हो ना, पूरा मेहनत पर पानी फिर गया। ये चार सेकेंड। और ये क्यों हुआ? क्योंकि अब पता है कि उस समय क्या चल रहा था और उस समय धूपा काफ़ी ज़्यादा हो गया था और काफ़ी जो नाक में धूल कर चले जा रहे थे उसका भी प्रकोप दिखाई दे रहा था। देखिए गोला फेंक में तो 25 में 25 इनको अंक मिला है। इनको ऊंची कूद में भी देखिएगा कि 17 अंक ही मिला है, यानी कि ये चार चार हाई जंप किए हुए हैं, ठीक। तो ऊंची कूद में इनको सत्रह अंक मिला हुआ है। अब हम बात करते हैं कि इनके श्रेणी के अंतर्गत कट ऑफ कितना गया है। सो इनके श्रेणी के अंतर्गत जो कट ऑफ गया है ये बहत्तर गया है। इनको मार्क्स कितना मिला है? बासठ मिला है। यानी कि कहाँ डिफरेंट हुआ, ये आप अपने अंदाज़ा से मिलाकर चले थे कि हमारा जो आ जाएगा, जैसे कि तीस नंबर आ जाएगा मेरा दौड़ में और गोला फेंक में पच्चीस नंबर होगा और ऊंची कूद में ये आपको सत्रह नंबर, क्योंकि ऊंची कूद और गोला फेंक में तो सभी आप लोग जानते हैं कि वो तो आँख के सामने होता है, तो वो लोग आपको पता चल जाता है, ठीक। सो यहाँ पर ये जो आपको इनको निकल कर आ जाता था, ये बहत्तर नंबर आ जाता था, तो ये आपको निश्चिंत है कि मेरा बहत्तर नंबर पर हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर उनका आप देख सकते हैं कि बहत्तर नंबर नहीं आ पाया, सीधे दस नंबर घटकर बासठ नंबर आया। और यही होता है, अक्सर यही होता है, ठीक। वहाँ पर जो बताते भी है ना आपको कि ये इतना नंबर आप रनिंग में लिए हैं टाइम और इतना ही लिए हैं, मत बिलीव कीजिए। मैं बार बार आप लोगों को बोलता हूँ, बस वो ऐसे ही मुंह उठाकर बता देते हैं कि वहाँ से आप लोगों को निकलना है, ठीक। बाकी किसी पर बिलीव आप कीजिएगा तो फिर चक्कर में पड़ जाइएगा। अपना इनके द्वारा ग्राउंड टाइमिंग भी ये बोल रहे थे कि सर हम ग्राउंड टाइमिंग भी दौड़ते थे तो हमारा कम ही लगता था, लेकिन वहाँ पर पता नहीं कैसे ज़्यादा लग गया। हमको लगता है कि कोई छेड़छाड़ किया गया है। देखिए एक अभ्यर्थी में छेड़छाड़ करने का मतलब कि पूरे अभ्यर्थी की चीज़ को छेड़छाड़ करना, और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक ही अभ्यर्थी बाहर निकले हैं, ऐसे और भी अभ्यर्थी हैं जो कि ये फिजिकल से मेरिट लिस्ट से बाहर निकले हुए हैं, ठीक। तो आपको बिलीव तो करना ही पड़ेगा, जितना मार्क्स आया है वो आपके आपको शो कर रहा है, यहाँ पर शो कर रहा है। और काफ़ी लोग आप लोगों को ये भी बोलते होंगे कि हाई कोर्ट में जाकर केस कर देना चाहिए, हमारा इतना मार्क्स नहीं आना चाहिए। भाई वहाँ पर सभी चीज़ होता है, आपको वीडियो कैमरा होता है, आपका जो जॉकेट रहता है उसके अकॉर्डिंग आपका टाइम देखा जाता है। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पर सिर्फ आपको बस ऐसे ही दौड़ दौड़ स्टार्ट कर दिया जाता है, वहाँ पर सब चीज़ होता है। और जब सब चीज़ होता है तो उसका वीडियो रिकॉर्डिंग होता है। जब भी आप केस करने जाते हैं तो आप तो हाई कोर्ट ही जाइएगा, एक सुनवाई पर लाखों रुपया लिया जाते हैं। मैं आपको बहुत से केस अभी CSBC के विरुद्ध में चल रहा है, जो लड़के लड़ रहे हैं, कोई फायदा नहीं हो रहा है, ठीक। लड़के लड़ रहे, चार लड़के, पांच लड़के, बीस लड़के मिलकर लड़ रहे हैं, काम खत्म हो जा रहा है, क्योंकि एक दो सुनवाई तो बहुत एक्टिव से लोग वकील करते हैं। एक बात समझ लीजिए, वकील के चक्कर में पड़िएगा, अगर अच्छा वकील नहीं मिला पूरा पीस देगा आपको, ठीक। शुरू के ढाई लाख, तीन लाख, चार लाख रुपया ले लेगा, फिर बाद में आपका डेट कब आएगा, आपके बुजुर्ग हो जाने के बाद भी डेट नहीं आएगा, तो सबके चक्कर में ना पड़िएगा। यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है कि चार सेकंड के चलते, चार सेकंड आप खुद भी मतलब सोचने में आप समय व्यतीत कर देते होंगे, चार सेकंड मतलब कि चार डे, चार डे के चलते इनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। और इसी को ध्यान में रखना है कि कभी भी फिजिकल की तैयारी करें तो हर परिस्थिति से, जैसे कि आपका दोपहर में दौड़ है तो घर पर दो तीन बार ट्रायल दोपहर में कर लेना चाहिए, ठीक। अगर मॉर्निंग में है तो मॉर्निंग में कर लेना चाहिए। ये नहीं कि सिर्फ मॉर्निंग में दौड़ है और सिर्फ हम शाम को दौड़ने जा रहे हैं, या हमारा दोपहर में दौड़ है, हम मॉर्निंग में और शाम में दौड़ रहे हैं, ये दोपहर में दौड़ ही नहीं रहे हैं, तो उसका साइड इफेक्ट आपको पता चल जाता है। जैसे ही आपको जाइएगा वहाँ पर दोपहर में तो फिर वो सब चीज़ बदल जाता है, वो माहौल ही बदल जाता है। तो उस, उसके अकॉर्डिंग आपको फिजिकल की तैयारी करना होगा। चलिए देखिए इनका बहत्तर जो बताया गया है, क्या कट ऑफ जो RTI में बताया गया है वो सही बताया गया है कि इनके कट ऑफ कैटेगरी का बहत्तर गया है। तो चलिए मैं Official जो कट ऑफ जारी किया गया था वो भी देख लेता हूँ। तो ये EBC के अंतर्गत कैंडिडेट है, तो यहाँ पर देख सकते हैं मेल कैंडिडेट का बहत्तर गया था फिजिकल का। तो ऐसा नहीं है कि आपको जानकारी गलत दिया जाता है, जानकारी सब सही दिया जाता है, क्योंकि एक RTI के गलत जानकारी देने का मतलब कि सभी आप समझिए कि लगभग अच्छा खासा लोगों का जॉब प्रॉब्लम में पड़ सकता है। तो ऐसा कुछ नहीं होता है, वो सभी मशीन द्वारा सब चीज़ रिकॉर्डेड होते हैं। बाकी बहुत लोग आप लोगों को बरगलाएंगे, बाकी मुझे जो सच्चाई बताना होता है मैं आप लोगों को सच्चाई बताता हूँ। और RTI तो जवाब RTI पर विश्वास कर ही सकते हैं, क्योंकि सब लोग तो इसी पर विश्वास करते हैं। सो आपको भी इस पर विश्वास करना पड़ेगा। जितना मार्क्स आता है उसका रिप्लाई दिया जाता है। मैं खुद ही अपने जो मार्क्स आया था रिटर्न में उसके लिए RTI लगाया था, एकदम समझिए कि एक नंबर कम कर कर जानकारी दिया गया था, ठीक। तो एक नंबर हो सकता है कि मैं आंसर कुछ और मानूँ और वो कुछ आंसर और मान रहा है, तो हो सकता है कि उसके लिए मेरा एक नंबर घट गया, लेकिन मेरा सिलेक्शन हुआ था। और फिर मैंने इसलिए जानकारी मांगा था कि मैं देख रहा था कि क्या सही में कोई दिक्कत होता है, क्योंकि काफ़ी अभ्यर्थी बोले थे कि सर अपना RTI लगाकर आप देखिए। कभी मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा उस RTI में कि कितना मेरा मार्क्स आया था, ठीक। तो ये जानकारी आप लोगों को देना था। और बाकी आप देख सकते हैं कि CSBC जो है ये अपना भर्ती प्रक्रिया जो भी है, बस एक ही चीज़ में इस पर आवाज़ उठ रहा है, जो कि जो आंसर वायरल हो जाता है या जो आपको अंदर ब्लूटूथ चले जा रहे हैं, अगर उस पर ये अच्छे से अगर कर देता है कड़ाई तो समझिए कि अच्छा ही होगा। और फालतू के दूसरे लोग के बहकावे में आइएगा, पैसे लोग ले लेंगे, इकट्ठा करेंगे, आपका समय जाएगा, मानसिक रूप से उत्पीड़न होगा, आपको कुछ हाथ में नहीं लगने वाला है, ठीक। अपने मेहनत पर बिलीव कीजिए, तैयारी कीजिए, भर्ती आने वाला है, उसमें लगे रहिए और ज़रूर आपको सफलता मिलेगा। जो गलती है उसे सुधारिए। ये चार सेकंड को जो है वो काफ़ी सुधार कर ला जाइए, कम से कम दौड़ में लाइए चालीस नंबर पचास नंबर की, आपको कोई सोचना ही नहीं है, आराम से फिजिकल में आपको बनेगा, ठीक। और ये कब आएगा ये भी सवाल है कि पढ़ने वाले लड़के तो नहीं ला सकते, ये चोरी करने वाले ही लड़के, तो सबसे पहले हम लोग को चोरी को अंकुश लगाना है। फिर आप देखिएगा कि फिजिकल का अपने आप ही ये मार्क्स जो है घट जाएगा, फिजिकल अपने आप ही नीचे आ जाएगा। इस पर प्रबल रूप से हम लोगों को बात उठाना है। बाकी वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।